यारों आपको हैरानी होगी के जैसे आज के दोर में मुसल्मान कई गुरूप्स में डिवाइड हो चुके हैं बिल्कुल इसी तरह से ही हमारी दुनिया के सबसे बड़े मज़भ यानी इसाई धर्म को फॉलो करने वाले लोग भी कई सारे हिस्सों में डिवाइड हैं बलकि ये कहिए कि इसाई धर्म भी कई सारे फिरकों में बटा हुआ है और इसाई धर्म के इनी बहुत सारे गुरूप्स में से एक जो सबसे बड़ा गुरूप है वो है रोमन कैथुलिक चर्च जिसको मगरी भी कलीसा के नाम से भी जाना जाता है आज के दोर में इस गुरूप के ज़्यादा तर लोग फ्रांस, इटली और स्पेन के साथ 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 अमरीका के देशों में आबाद हैं इस गुरूप की बुनियाद सैंट पीटर ने रखी थी जिनको हजरत ईसा अलाहिससलाम के बारा हवारियों में से एक हवारी भी माना जाता है यारों आपको बता दें के इनको इसाई धर्म के पहले पॉप के तौर पर भी याद किया जाता है हिसाईयों के मुताबिक हजरत ईसा अलाहिससलाम के बाद इन्होंने लगातार 25 साल तक कैथुलिक मज़भ का पिर्चार किया था मगर इस गुरूप को सबसे जादा बूश्ट उस वक्त मिला कि जब 4 सदी इसवी में रोमन एंपायर के बादशाह कॉंस्टन्टाइन दी ग्रेट ने ना सिर्फ इस धर्म को कुबूल कर लिया बलकि इसे सरकारी मजभब भी डिगलेयर कर दिया